पच्चीस से चालीस प्रतिशत केसेस में, बांझपन के केसेस में रोल होता है male infertility का, और ये डोमेन बहुत ज़्यादा इग्नोर्ड है क्योंकि पुराने समय से ही ऐसी मान्यता है कि किसी महिला को अगर गर्भ नहीं ठहर रहा तो कमी उसी में, ऐसा है नहीं। आइए हम पुरुषों में होने वाले लक्षणों को समझें, जानें और समझें कि उसका उपाय क्या है। हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रेरणा, आप देख रहे हैं YouTube Saheli चैनल और आज के वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी के विचार हमारे लिए बहुत कीमती हैं, इसलिए अपना विचार, अपना स्नेह, अपने सुझाव आप हमें कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगता है तो उसे लाइक ज़रूर करें। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि पुरुषों में infertility है या नहीं, इसके क्या लक्षण होते हैं। लक्षणों को समझने के बाद हम समझेंगे कि उसके उपाय क्या हैं, क्योंकि यहाँ पर हम प्राकृतिक तरीकों की बात करते हैं। जो लोग निराश हो चुके हैं जीवन में, उनके लिए उम्मीद के किरण होते हैं ये उपाय, क्योंकि ये प्राकृतिक है, इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और ये सबसे जबरदस्त बात कि ये आपके शरीर को जड़ से ठीक करते हैं बिना किसी साइड इफेक्ट के। आइए इस लक्षणों को समझते हैं। पुरुषों में अगर इरेक्टाइल डिसफंक्शनलिटी है, या फिर प्रीमैच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम है, या फिर टेस्टिकल एरिया में लंप है, स्वेलिंग है, इन्फ्लेमेशन है, कोई नोड्यूल्स है, कोई गठान टाइप से है, लिबिडो की कमी है। बिहेवियर में भी कुछ चीजें होती हैं जो कि हार्मोन से या बॉडी के स्टेटस की वजह से होती है, जैसे कि इरिटेबिलिटी। इसका मतलब है कि स्ट्रेस लेवल ज्यादा है, बॉडी के अंदर हीट ज्यादा है। अब वो एम्बिशियस लाइफ की वजह से, जॉब की वजह से, फैमिली कंडीशन की वजह से, या फिर बॉडी में न्यूट्रिशन कम होने की वजह से भी हो सकता है। लेकिन ये सब ठीक हो सकता है। आइए आगे बढ़ते हैं और समाधान जानते हैं। समाधान में मैंने दो पॉइंट्स बनाए हैं। एक है डूज, क्या चीजें करनी है, और कुछ चीजें ऐसी हैं जो पुरुष करते हैं और उनको छोड़ना होगा। चीजें बड़ी आसान है, प्यार से समझाएं तो चीजें बहुत आसान हो जाएंगी। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आपको क्या नहीं करना है। एक चीज जो आज के समय में देखी है हमने कि लैपटॉप और डिजिटल अप्लायंसेस का चलन इस्तेमाल बढ़ा है, तो कई बार लैब में रख के, थाइस पे रख के काम करते हैं। बिल्कुल गलत प्रैक्टिस है, इससे आपके स्पर्म प्रोडक्शन घट जाएगा, बॉडी हीट बढ़ेगी, पहली चीज। दूसरी चीज, टाइट कपड़े, टाइट अंडरगारमेंट। जीन्स पहनने का चलन उन देशों में था जहाँ पे ठंड बहुत ज्यादा होती है। इंडिया एक ट्रॉपिकल कंट्री है और यहाँ पे टेम्परेचर अच्छा खासा रहता है। गर्मियों के मौसम में तो गर्मियाँ अच्छी पड़ती हैं, तो ऐसे में ऐसे कपड़े ना पहने जो आपके बदन को कसें। स्पेशली अंडरगारमेंट्स, थोड़े से लूज अंडरगारमेंट पहने, बहुत टाइट अंडरगारमेंट्स आपके स्पर्म प्रोडक्शन को बाधित करेंगे। बहुत लंबी लंबी ड्राइविंग करने से जब आप सीट पे बैठे होते हैं तो आपकी बॉडी हीट होती है और उस हीट से भी स्पर्म प्रोडक्शन कम होता है। स्लीपिंग टाइम, रात को सोने से पहले या शाम के बाद एक नियम बनाएं अपने घर के अंदर कि आठ बजे के बाद हम मोबाइल फ़ोन, डिजिटल चीज़ों का प्रयोग नहीं करेंगे। इससे आपकी बॉडी शांत होगी, आपका मन शांत होगा और जल्दी से समय से आप नींद ले पाएंगे, क्योंकि स्लीप साइकिल अगर ख़राब है तो हार्मोन्स को बिगड़ते देर नहीं लगती है। इसलिए नींद के घंटों को आप बिल्कुल सही रखें जिससे कि हार्मोन्स सही बने। अल्कोहल, तंबाकू का सेवन, किसी भी तरह का ड्रग लेना बिल्कुल गलत है। और इवन आप कुछ समय के लिए तो छोड़ सकते हैं जब आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, फैमिली प्लानिंग कर रहे हैं। अब हम जानेंगे कि कौन सी चीज़ें करनी है। आयुर्वेद, डाइट थेरेपी, सब का मिश्रण मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, जिसपे बहुत सारी क्लिनिकल स्टडीज हुई हैं और जो चीज़ें प्रूवन हैं, जिनके रिजल्ट अच्छे आते हैं, उनकी बात करेंगे। और कुछ ऐसा रेमेडी है जो डेली रूटीन में आप अपने रूटीन के अंदर शामिल कर सकते हैं और आपको कुछ नया, कुछ अजीब नहीं लगेगा। चलिए जानते हैं। सबसे पहला, दूध अगर आप लेते हैं और नहीं ले रहे हैं तो लेना चालू कर दीजिए। दूध में आप अश्वगंधा ऐड कर सकते हैं। लौंग, दो लौंग की कलियां दूध में उबालें और लौंग निकाल दें और दूध आप ब्रेकफास्ट में ले लें। नहीं ले पा रहे ब्रेकफास्ट में तो रात को सोने से पहले ले लीजिए। जब आपका डाइजेशन अच्छा हो उस चीज़ से, उस टाइम आप उसको ले लीजिए। इसके अलावा अनार खाना, टमाटर का सूप, पका हुआ टमाटर बहुत ज़्यादा फायदा देता है। कई सारे क्लिनिकल स्टडीज हुई हैं कि टोमेटो फर्टिलिटी बढ़ाता है, स्पर्म प्रोडक्शन इंप्रूव करता है, उसकी क्वालिटी, स्पर्म में कई बार डिफेक्ट भी होते हैं ना, स्पर्म पैरामीटर्स भी कई तरह से खराब हो जाते हैं, तो उनको ठीक करने के लिए अनार, टोमेटो बहुत ही कारगर है। आप इनको ले सकते हैं, अपने खान पान में इन चीज़ों को ऐड कर सकते हैं। मखाने, जायफल, अपने दूध में थोड़ा सा जायफल डाल सकते हैं। थोड़ा सा जायफल आप मिश्री के साथ भी खा सकते हैं, सुगंधित लगता है, अच्छा लगता है, मिश्री के साथ आपको उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा, तो आप थोड़ा सा जायफल ले सकते हैं। मुट्ठी भर मखाने रोस्टेड रखें टिफिन के अंदर और कभी भी स्नैक्स के तौर पे आप खा सकते हैं। ऑफिस में हो तब भी आप ले जा सकते हैं। अब बात आती है आयुर्वेदा की, तो आयुर्वेदा में बहुत ही बेहतरीन समाधान दिया हुआ है और फुल प्रूफ समाधान दिया है। shilajit दूध में मिला के ले सकते हैं आप shilajit को, अश्वगंधा ले सकते हैं, गोक्षरू ले सकते हैं। एक बनाना आप नियमित खाएं। इसके अलावा नियमित एक्सरसाइज करें। नियमित एक्सरसाइज करने से एक तो आपको स्ट्रेस नहीं होगा, आपका संतुलन बना रहेगा, शरीर का मन का संतुलन बना रहेगा, हार्मोन्स अच्छे से बनेंगे, स्पर्म प्रोडक्शन भी इम्प्रूव होगा। इसके अलावा माका रूट, माका रूट बहुत ही बेनिफिशियल होता है और ये पेरू में होता था और ये कई तरह का होता है, पीला होता है, ब्राउन होता है, ब्लैक होता है। पुरुष ब्लैक माका रूट को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन माका रूट को दूध में पकाकर आप उसको एक कप ले लीजिए, ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। और भी बहुत सारी रेमेडीज़ हैं जो अपनी डाइट टिप्स मैं शेयर करती हूँ, उनमें पुरुषों के लिए भी लेने के तरीके साथ में बताती हूँ, तो मेरे दूसरे वीडियोस भी आप देख सकते हैं जिसमें डाइट टिप्स मैंने शेयर की हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि इन टिप्स को आप फॉलो करेंगे और आपका अनुभव क्या रहता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप यूं ही मुस्कुराते रहें, स्वस्थ रहें, आपका जीवन बहुत ही सुखी हो। Bye bye.